हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है जी। तो आज मैं Darbhanga से बाढ़ का Update लेके आया हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि कुछ समय पहले ये जो Darbhanga में ये बांध था Baghmati नदी पे जो बनाया गया था, ये टूट गया था। तो कुछ लोगों ने, ग्रामीण लोगों ने और जो भी सहायता मिली सरकार की तरफ से थोड़ी बहुत, तो उनकी मदद से इन बांध को फिर से बना दिया गया था। पर ये बांध फिर दोबारा से टूट गया था और इस बाढ़ में जो बांध टूट गया था, तो इस बांध की वजह से, टूटने की वजह से जो नुकसान हुआ है वो आज मैं आपको बताऊंगा कि जो ये पानी है कितना गांव में फैल गया है और कितना नुकसान हो पा रहा है। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं कि पानी की स्पीड है बहुत ही ज़्यादा तेज़ थी और बहुत ज़्यादा स्पीड है, इस वजह से इसका बांध है टूट गया था दोबारा बनाने के बाद भी। तो चलिए आगे के मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो गांव है, गांव में किस तरीके से ये जो बाढ़ है, बाढ़ अपना नुकसान कर रहा है गांव वालों का, और गांव में जो रह रहे हैं लोग, उन लोगों का किस तरह से मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है बाढ़ के पानी की वजह से, तो वो देखते हैं। तो चलिए हम गांव का तरफ आते हैं और देखते हैं गांव में जो ये जो पानी भर गया है, इसकी वजह से क्या नुकसान हो रहा है लोगों को। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, लगभग जो ग्राउंड फ्लोर होता है लोगों का घर का, वो आधा डूब चुका है पानी में, घुटने तक पानी आ चुका है और लोग छत पर रहने पे मजबूर हो गए हैं। जिनके छत नहीं है, छत पे फर्स्ट फ्लोर नहीं है, वो सिर्फ ओपन रूफ पे ही रह रहे हैं और अपना जो ज़िंदगी है वो चला रहे हैं तब तक जब तक कि ये पानी ना चले जाए। ठीक है, और यहाँ पर जैसे कि देख पा रहे हैं, हर एक गली में, हर एक घर में पानी इतना ज़्यादा फैल चुका है। ये जो Darbhanga के कुछ आपको मैं एक गांव का एरिया का आपको दिखा रहा हूँ। तो जैसे कि आपने अभी देखा होगा, घर के अंदर पानी भी जा रहा है और जो भी पूरे गलियां भी है जो पानी से भरी हुई हैं, और जो भी एरिया है लगभग लगभग सारा का सारा जो भी घर है सब पानी में डूब चुका है। यहाँ पे जो लोग हैं वो छत पे रह के अपना गुजारा कर रहे हैं और बाहर जाना हो कुछ सामान लाने के लिए या फिर कुछ भी, तो लोग इसी पानी से होके गुजर रहे हैं। तो मैं आशा करता हूँ ये जो पानी है जल्दी ख़त्म हो जाएगा, जब सब कुछ जल्दी सूख जाएगा, ठीक हो जाएगा।